Cricket में ऐसा कहा जाता है कि कप्तानी जो है एक प्लेयर का करियर बना भी सकती है और बिगाड़ भी सकती है। और टाटा आईपीएल में हमने ऐसे दो यंग कप्तान देखे हैं अभी तक। पहला है चेन्नई सुपर किंग्स के Ruturaj gaikwad और उसके बाद है गुजरात टाइटंस के शुभमन गिल। और दोनों के लिए सिचुएशन जो है थोड़ी इस Ipl 2024 में फंसती हुई नजर आई है, और खासकर ऋतु के लिए। शुभमन के बल्ले से तो फाइनली रन निकल चुके हैं पिछले मैच में पंजाब के खिलाफ, लेकिन ऋतु का जो बल्ला है वो अभी भी खामोश है। अगर आप बात करेंगे परफॉर्मेंस की, ऋतुराज ने 2021 में ऑरेंज कैप जीती, साढ़े छह सौ से ज्यादा रन, 22 में भी अच्छे रन, 23 में भी अच्छे रन, लेकिन 24 जो है जब से वो कप्तानी का टैग मिला है, फैंस को एक्सपेक्टेशन थी कि यार कप्तानी में और रिस्पॉन्सिबिलिटी लेंगे और रन बनाएंगे, जो टीम इंडिया के दरवाजे हैं वहां पे और परमानेंटली अपना जो केस है उसको प्रूव करेंगे, लेकिन सिचुएशन यहाँ से उल्टी ही होती नजर आ रही है। वैसे तो ऋतुराज ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ जो वर्ल्ड कप 2023 के बाद 5 मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज खेली, वहां पे कप्तानी भी की, 4-1 से सीरीज भी जिताई, 123 रन की एक पारी भी खेली ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ। लेकिन आईपीएल में कप्तानी करना इज कंपैरेटिवली डिफरेंट, क्योंकि यहाँ पे जो टॉप टीम्स हैं उस टाइम ऑस्ट्रेलिया भी बी स्ट्रेंथ थी, इंडिया भी बी स्ट्रेंथ थी, लेकिन ये जो आईपीएल सीजन है अभी तक ऋतु के लिए एज कैप्टन बैटर अच्छा नहीं रहा है। वहाँ पे चेन्नई की परफॉर्मेंस तो ऑब्वियसली अच्छी है क्योंकि वर्ल्ड क्लास प्लेयर्स उनके पास है, एमएस धोनी जैसे मास्टरमाइंड उस ड्रेसिंग रूम में है, लेकिन आप विद the bat बात करेंगे कप्तानी करते हुए तो ऋतु की जो परफॉर्मेंस है वो काफी ज्यादा खराब है। अगर मैं आपको बताऊं स्कोर कार्ड, स्कोर कार्ड पहला मैच जो चेन्नई ने खेला वो खेला आरसीबी के खिलाफ, वहां बनाए उन्होंने 15 रन 15 गेंदों पे। दूसरा मुकाबला Csk का था गुजरात टाइटंस के खिलाफ, जहां उन्होंने 46 रन बनाए थे 36 गेंदों में, ये एक अच्छी पारी थी। फिर तीसरी पारी जो थी उनकी दिल्ली कैपिटल्स के खिलाफ, जहां पे वो एक रन बनाकर आउट हुए 2 गेंदों में। और तीसरे मैच में जो आज खेला गया हैदराबाद के खिलाफ, वहां पे उन्होंने 26 रन बनाए 21 गेंदों में। अगर मैं टोटल बात करूं तो टोटल 4 पारियां 88 रन, 4 पारी 88 रन, 22 का एवरेज, 118 का स्ट्राइक रेट। ऋतुराज के बल्ले से 118 का स्ट्राइक रेट होना आप समझ सकते हैं कि कितनी ज्यादा जो है फॉर्म नीचे लगी हुई और वो थोड़ा सा कैप्टनसी अब जब उन्हें बैटिंग करते देखेंगे वो कुछ शॉट तो अच्छे खेले, आज भी उन्होंने एक अच्छा शॉट लगाया, लेकिन जो उनका स्टे रहता है वहां पे वो कोशिश करते हैं कि मैं रिस्पॉन्सिबिलिटी लूं और मैं आगे लेके जाऊं। इसी प्रोसेस में वो अपने नेचुरल गेम से दूर जा चुके हैं। अब ऋतु के लिए सिचुएशन आगे भी शायद टफ ही रहे, क्योंकि हर किसी के करियर में एक फेज आता है जब आपको कप्तानी मिलती है और आपकी जो परफॉर्मेंस है वो डिप आती है या हाई जाती है, और जो प्लेयर हाई ले जाते हैं वो बन के सामने आते हैं ग्रेटेस्ट कैप्टन, और जो प्लेयर थोड़ा सा टफ टाइम देखते हैं वो वहां से एक चेंज देखने की कोशिश करते हैं कि या तो यहाँ से बहुत अच्छा होता है या फिर वहां से चीजें और खराब होती चली जाती हैं। फॉर्म बैटिंग में भी चली जाती है और कप्तानी तो आपकी ले ली ही जाती है। अभी 4 ही मैच हुए हैं ऋतु के लिए, जब तक टीम जीत रही है आप ज्यादा बात नहीं करेंगे बल्ले से, लेकिन बैट से भी रन बनाने पड़ेंगे क्योंकि एज कैप्टन आप ओपनिंग कर रहे हैं आईपीएल जैसे टूर्नामेंट में, वर्ल्ड क्लास टूर्नामेंट, 10 टीमें, तो यहाँ पे जो मार्जिन है ना वो बहुत ज्यादा कम है। आप सोचे ना, 4 पारी 88 रन ऋतु के बल्ले से, जो बंदा पांच टॉप 5 ऑरेंज कैप के लिस्ट में हर साल होता है, जो बंदा अटैकिंग Cricket खेल के अच्छे स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी करता है, वो इस समय 118 के स्ट्राइक रेट से टोटल 22 के एवरेज से जो है बल्लेबाजी करता नजर आया है। अब ये चीज हो क्यों रही है, ये चीज के पीछे अगर आप एक टेक्निकल बात करेंगे तो वो है लेफ्ट आर्म बॉलिंग। जो उनके पहले दो मुकाबले थे against RCB and Gujarat Titans, वहां पे वो लेफ्ट आर्म पेसर आउट हुए और अगले दो मुकाबले में वो लेफ्ट आर्म स्पिनर आउट हुए। तो शायद ये एक टेक्निकल जो चीज है वो हो सकती है जहां पे लेफ्ट आर्म्स के खिलाफ जो थोड़ा सा एंगल का एक डिफरेंस क्रिएट होता है, आउटसाइड एंगल्स वाली बॉल जो खेलने में उन्हें परेशानी हो सकती है, या फिर ये एक मेंटल ब्लॉक है एज कैप्टन रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने का, क्योंकि हमने ये चीज़ विराट के साथ भी देखी, रोहित के साथ भी देखी, केएल राहुल के साथ भी देखी। जब इन खिलाड़ियों को यंग एज में कप्तानी मिली तो वो इतनी आसानी से उस पर ग्रैब करना नहीं होता और जो धीरे धीरे टाइम लगता है, कुछ मैचेस लगते हैं रिदम लेके आने में। अब हम होप करेंगे कि यार ऋतु रन, रन बनाए, क्योंकि जो एक्सपेक्टेशन है उनसे वो काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि आप आईपीएल इतिहास की सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल जो फ्रेंचाइज है उसकी कप्तानी करने वाले हैं, 5 ट्रॉफी आपकी टीम के पास है, आपके सबसे ज़्यादा Social Media फॉलोवर्स हैं Social Media पे, तो वो चीज़ चेन्नई सुपर किंग्स की जो लेगेसी है ना, वहाँ पे आपको कोई भी लीनियंसी या फिर आप कहें ना थोड़ा सा भी ढिलाफ वहाँ पे नहीं चलेगा। आपको टॉप गेम लेके आना पड़ेगा बतौर कप्तान, क्योंकि उस फ्रेंचाइजी पे एमएस धोनी ने राज किया है, उस फ्रेंचाइजी को एमएस धोनी ने बनाया है और वहाँ पे अगर आपको खड़े रहना है लेगेसी के साथ तो परफॉर्मेंस देनी पड़ेगी। अब एमएस धोनी के शूज तो फिल करने एज कैप्टन और एज अ बैटर इम्पॉसिबल है किसी भी यंगस्टर्स के लिए, लेकिन हम होप करेंगे कि ऋतु जो है आने वाले मैचेस में अच्छा परफॉर्मेंस करे और जो ये 4 पारी में 88 रन है, ऋतु के बल्ले से एक अच्छा 100 भी निकले और ऐसे 80-80 रन की काफी सारी पारी जो उन्होंने 21, 22, 23 में खेली है वो हमें खेलते हुए नजर आए। आपका क्या मानना है ऋतु को लेके, क्या उनकी परफॉर्मेंसेस का रीजन है नीचे आने का, कप्तानी ही सही में बात है या फिर एक जस्ट अनदर सीजन 4 मैच किसी के भी एज अ बैटर खराब जा सकते हैं? आप अपनी राय में कमेंट में बताएं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आपके साथ एक और वीडियो में जल्द मुलाकात होगी, तब तक के लिए टेक केयर।